स्वागत है आप सबका जेसी यी आटी के डीजी स्कूल में चलिए पढ़ते हैं वर्ग सब्तम का दुद्यपाठ गिल्लू जिसकी लेखिका है महादेवी वर्मा सून जोही में आज एक पीली कली लगी है इसे देखकर अनायास ही उस छोटे जीव का स्मरन हुआया कंधिय पर कूद कर उसे चौका देता था तब मुझे कली की खोज रहती थी पर आज उस लगू प्रान की खोज है परन्तु वो तो अब तक इस सोनजोही की जड़ में मिट्टी होकर मिल गया होगा कौन जाने स्वर्निम कली के बहाने वही मुझे चौकाने उपर आ गया हो अचानक एक दिन सबेरे कमरे से बरामदे में आकर मैंने देखा दो कववे एक गमले के चारो और चोचो से छुआ छुओल जैसे खेल खेल रहे हैं यह काग भुशुंडी भी विचित्र पक्षी है एक साथ समादरित अनादरित अति सम्मानित अति अव्मानित हमारे बिचारे पुर्खे ना गड़ुड के रूप में आ सकते हैं ना मयूर के ना हन्स के उन्हें पीतर पक्ष में हमसे कुछ पाने के लिए काग बनकर ही अव्तिर्ण होना पड़ता है इतना ही नहीं हमारे दुरस्त प्रियजनों को भी अपने आने का मधुर संदेश इनकी करकश स्वर में ही देना पड़ता है दूसरी ओर हम कववा और काव काव करने को अवमानना के अर्थ में ही प्रयुक्त करते हैं मेरी काग पुरान के विवेचन में अचानक बाधा आ पड़ी क्योंकि गमले और दिवार की संधी में छिपे एक छोटे से जीफ पर मेरी द्रिष्टी रुख गई निकट जाकर देखा गिलहरी का एक छोटा सा बच्चा है जो संभवता खोसले से गिर पड़ा है और अब कववे जिसमें सुलब आहार खोज रहे हैं काक द्वय की चोचो के दो घाव उस लगुप्रान के लिए बहुत थे अथा वह निश्चेश्ट साग गमले से चिपका पड़ा था सब ने कहा कववे की चोच का घाव लगने के बाद यब बच नहीं सकता अता इसे ऐसे ही रहने दिया जाए परन्तु मन नहीं माना उसे हौले से उठा कर अपने कमरे में लाई फिर रूई से रक्त पोच कर घाव पर पेंसलन का मरहम लगाया रूई के पतली बत्ती दूद से भिंगो कर जैसे पैसे उसके नन्हे से मूँ में लगाई पर मूँ खुल ना सका और दूद की बूंदे दोनों और ठुलग गई कई घंटे के उपचार के उपरांथ उसके मूँ में एक बूंद पानी टपकाया जा सका तीसरे दिन वह इतना अच्छा और आश्वस्थ हो गया कि मेरे उंगली अपने दोनों नन्हे पंजों से पकड़ कर नीले काच की मोतियों जैसी आखों से इधर उधर देखने लगा पीन-चार मास में उसके स्निक्ध रोए, जब्विदार पूच और चंचल चमकीली आखे सबको विस्मित करने लगी हमने उसकी जाती वाचक संग्या को व्यक्ती वाचक का रूप दे दिया और इस प्रकार हम उसे गिल्लू कहकर बुलाने लगी मैंने फूल रखने की एक हलकी डलिया में रूई बिचाकर उसे तार से खिड्की पर लटका दिया वहीं दो वर्ष गिल्लू का घर रहा वह स्वयम हिला कर अपने घर में जूलता और अपनी काँच के मनकोसी आखो से कमरे के भीतर और खिड्की से बाहर ना जाने क्या देखता समझता रहता था परन्तु उसकी समझतारी और कारे कलाब पर सबको आश्चरे होता था जब मैं लिखने बैठती तब अपनी ओर मेरा ध्यान आकर्षित करने की उसे इतने तिवर इच्छा होती थी कि उसने एक अच्छा उपाई खोच निकाला वह मेरे पैर तक आकर सर्व से परदे पर चड़ जाता और फिर उसी तेजी से उतरता उसका ये दोड़ने का क्रम तब तक चलता जब तक मैं उसे पकड़ने के लिए ना उठती कभी मैं गिल्लू को पकड़कर एक लंबे लिफाफे में इस प्रकार रग देती कि उसके अगली दो पंजो और सिर के अतरित सारा लगुकात लिफाफे के भीतर बंद रहता इस अद्वुच स्थिती में कभी कभी घंटों मेज पर दिवार की सहारे खड़ा रहकर वह अपनी चमकीली आँखों से मेरा कारे कलाब देखा करता भूक लगने पर चिक-चिक करके मानो वह मुझे सूचना देता और काजू या बिस्कुट मिल जाने पर उसी स्थिती में लिफाफे से बाहर वाले पंजों से पकड़ कर उसे कुतरता रहता फिर गिल्लू के जीवन का प्रथम बसंत आया नीन चमेली की गंध मेरे कमरे में हौले हौले आने लगी बाहर की गिलहरिया खिड़की की जाली के पास आकर चिक-चिक करके ना जाने क्या कहने लगी गिल्लू को जाली के पास बैट कर अपने पंच से बाहर जाकते देखकर मुझे लगा कि इसे मुक्त करना आवशक है मैंने कीले निकाल कर जाली का एक कोना खोल दिया और इस मार्क से गिल्लू ने बाहर जाने पर सच्मुछी मुक्ती की सांस ली इतने छोटे जीव को घर में पले कुटे बिल्लियों से बचाना भी एक समस्या ही थी आवशक कागस पत्रों के कारण मेरे बाहर जाने पर कमरा बंधी रहता है मेरे कॉलिज से लोटने पर जैसे ही कमरा खोला गया और मैंने भीतर पैर रखा वैसे ही गिल्लू अपने जाली के द्वार से भीतर आकर मेरे पैर से सिर और सिर से पैर तक तोड़ लगाने लगा तब से यह नित्य का क्रम हो गया मेरे कमरे से बाहर जाने पर वभी खिड्की के खुली जाली की रा बाहर चला जाता और दिन बर गिलहर्यों के छुटका नेता बना हर डाल पर उचलता कूदता रहता और ठीक चार बजे वखिड्की से भीतर आकर अपने झूले में छूलने लगता मुझे चौकाने की इच्छा उसमें ना जाने कब और कैसे उत्पन हो गई थी कभी फूलगान के फूलों में छिप जाता कभी परदे की चुननट में और कभी सोनजुही की पत्तियों में मेरी पास बहुत से पशुपक्षी हैं और उनका मुझसी लगाव भी कम नहीं है परंतु उनमें से किसी को मेरे साथ मेरी धाली में खाने की हिम्मत हुई है ऐसा मुझे स्मरन नहीं आता गिल्लू इनमें अपवाद था मैं जैसी ही खाने के कमरी में पहुचती वह खिड़की से निकल कर आंगन की दिवार बरामदा पार करके मेज पर पहुच जाता और मेरी धाली में बैट जाना चाता बड़ी कठिनाई से मैंने उसे धाली के पास बैटना सिखाया जहां पैट कर वो मेरी थाली में से एक एक चावल उठा कर बड़ी सफाई से खाता रहता काजू उसका प्रिया खाद दे था और कई दिन काजू ना मिलने पर वो अन्य खाने की चीजे या तो लेना बंद कर देता था या जूले से नीचे फीक देता था उसी बीच मुझे मोटर दुरगटना में आहत होकर कुछ दिन अस्पताल में रहना पड़ा उन दिनों जब मेरे कमरी का दर्वाजा खोला जाता गिल्लू अपने जूले से उतर कर तोड़ता और फिर किसी दूसरे को देखकर तेजी से अपने घोसले में चाबैटता सब उसे काजू दे जाते परन्तु अस्पताल से लोटकर जब मैंने उसके जूले की सफाई की तो उसमें काजू भरे मिले जिन से ग्याथ होता था कि वो उन दिनों अपना प्रिया खादिक कितना कम खाता रहा मेरी अस्वस्थता में वो तक्ये पर सिरहाने बैठकर अपने नन्हे नन्हे पंजों से मेरे सिर और बालों को इतने हौले हौले सहलाता रहता कि उसका हटना एक परिचारिका के हटने के समान लगता गर्मियों में जब मैं दोपेर में काम करती रहती तो गिल्लू ना बाहर जाता ना अपनी जूलि में बैठता उसने मेरे निकड रहने के साथ गर्मी से बचने का सरवथा नया उपाय खोज निकाला था वो मेरे पास रखी सुरहाई पर लेट जाता और इस प्रकार समीब भी रहता और ठंड़क में भी रहता गिलहरियों की जीवन की अबदी दो वर्ष से अधिक नहीं होती अता गिल्लू की जीवन यात्रा का अंथ आही गया दिन भर उसने ना कुछ खाया ना बाहर गया रात में अंथ की यात्ना में भी वह अपने जूले से उतर कर मेरे बिस्तर पर आया और ठंड़े पंजों से मेरी वही उंगली पकड़कर हाथ से चिपक गया जिसे उसने अपने बच्पन की मरनासन स्थिती में पकड़ा था पंजी इतने ठंड़े हो रहे थे कि मैंने जाकर हीटर जलाया और उसे उशनता देने का प्रयत्त किया परंतु प्रभात की प्रधम किरन के स्पर्ष के साथ ही वो किसी और जीवन में चांगने के लिए सो गया उसका जूला उतार कर रख दिया गया है और खिड़की की जाली बन करती गई है परंतु गिलहरियों की नए पेड़ी जाली के उस पार चिक-चिक करती ही रहती है और सोनजुही पर बसंत आता ही रहता है सोनजुही की लता के नीचे गिल्लों को समाधी दी गई है इसलिए भी कि उसे वह लता सबसे अधिक प्रिय थी इसलिए भी कि उस लगुगात का किसी वासंती दिन जुही के पिताब छोटे फूल में खिल जाने का विश्वास मुझे संदोश देता है